हेलो दोस्तों अमीद है आप सबी ठीक होंगे एटियम रूम में एसी क्यों? फ्रांस की महलाओं के बार क्यों काटे जाते थे सब के सामने और वग्यान की नजर में सबसे सुंदर महला कैसी होती है? इन सबी स्वालों के जवाय मिलेंगे इस एक ही वीडियो में तो चलिए जानते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कर बेल बला बटन दवाना मत बोलना फैक्ट रमबर दस ये है दुनिये का सबसे शोटा आर्टी फिश्कल दिल दो हेर बारा में इस दिल ने एक साल के बच्ची की जिंदगी बचाई थी वो भी पूरे बारा दिन तक जब तक किसको दूसरा दिल नहीं मिल गया दोस्तो अगर आपके हाथ में कुछ भी पकड़ा कर बोला जाए कि ये लो इस फलानी चीज को हाथ में लो और इसको पिगला दो क्या वो पिगलेगी? नहीं न क्योंकि इंसान के हाथ में इतनी हीट ही नहीं होती कि वो किसी भी चीज को ऐसे पिगला दे लेकिन गेलियम एक ऐसा मेटल है जो इतना ज्यादा नाजुक सा होता है कि अगर आप इसको अपनी है थेली में लोगे तो ये पिगलना स्टार्ट हो जेगा ये आपके हाथ की गरमे जानी की 29 डिगरी के आसपा से पिगलना शुरू हो जाता है फैक्ट रमबर आठ ये है बेला हदीद इनका फेस थोड़ा द्यान से देखो देख लिया तो दोस्तों वग्यान के अनुसार ये महला दुनिया की सबसे सुन्दर महला है वग्यान के अनुसार उनका बोड़ी शेप और फेस की शेप चुरानवे परतिशत परफेक्ट है और अब आप भी देख लो कि वग्यान की नजर में सुन्दर महला कुछ ऐसी होती है दोस्तो इसको भी देखे लो थोड़ा ये है अफरिका में पाया जाने वाला एक मेंटक जिसका नाम है अफरिकन रैन फ्रॉग इनकी शकल कुछ ऐसी होती है कि ये आपको हमेशा ऐसे दिखेगा कि ये बहुत उदास है दोस्तों दूसरे विश्व युद्ध के बाद फ्रांस जिन महलाओं के सबंद जर्मन सेनिकों के सास्थ थे उनके बाल काट दिया जाते ते वो इसलिए कि पूरी दुनिया को पता चल सके कि इन महलाओं ने अपने देश को दोखा दिया है और ये सब पूरी दुनिया के सा सच में ऐसा रोड है जपान में दोस्तों 12-12 में एक महला ने अपने बोस को किड़नी दान की जिसे से कि उसकी जान बत जगी लेकिन उस बोस ने उसको जोब से ही नकाल दिया त्यूंकि उसके बोस का उस महला पर अरोप था कि तुम्हारी किड़नी लेने से मुझे ठीक होने म में ज्यादा टाइम लगा है किसी और की किड़नी लेता तो इससे जल्दी ठीक हो सकता था फैक्ट नमबर 3 दोस्तों साल 2017 में पुल्स ने एक 99 साल की महला को अरेस्ट किया था क्यूंकि उस महला का सपना था कि काश मुझे भी एक दिन पुल्स अरेस्ट करें और फिर पुल में चीन जाने की जो कंप्यूटर होता है उसके लिए लगा जाता है क्योंकि कंप्यूटर में माइक्रो प्रसेसर और बाग की जो पूर्जे होते हैं वो ज्यादा हीट नहीं से सकते और 24 गेंटे चलने के कारण ये हैंग भी हो सकते हैं बस इसलिए वहां ऐसी लिगा जाता है तांकि ये ठंडा रहे कर सही से काम कर सके जो चीन की दिवार है वो जब बनी थी तो उस टाइम में सीमेंट नहीं होता था और ये सारी कि सारी दिवार चावल के आटे से बनाए गई है और ये वी उतनी ही मजबूत है जितनी सीमेंट से बनी हुई कोई और इमारत होती है ल कर देना क्योंकि हम आपके लिए ऐसे इफ्ट इंट्रस्टिंग टॉपिंग और समझ के मुद्दों पर वीडियो लाते मिलते हैं एक और नीव वीडियो में तब तक ये वीडियो और बाकी की वीडियो भी जरूर देखे और ये वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यावाद